Friends, welcome to DSGuruji और हम आपके लिए लेकर आए हैं हिंदी सामान्य ज्ञान के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हिंदी ग्रामर के, जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और हर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। और आप RAS का एग्जाम दोगे उसमें हिंदी ग्रामर पूछी जाएगी, आप महिला सुपरवाइजर का दोगे उसमें हिंदी आएगी, आप LDC का दोगे उसमें हिंदी आएगी। किसी भी एग्जाम को अगर आप देते हो तो हिंदी का क्वेश्चन हमेशा हमेशा बनता है और ये हिंदी हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि हिंदी हमारी मदर लैंग्वेज है, हमें इस पर फोकस करना चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं हमारे हिंदी सामान्य ज्ञान के कुछ क्वेश्चंस जो हर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला हमारा क्वेश्चन है, भाषा के लिखित रूप में बात बताते हैं कि भाषा के लिखित रूप में बात किस प्रकार हम बताते हैं सामने वाले को। तो हमारा पहला इसका ऑप्शन है बोलकर, दूसरा ऑप्शन है लिखकर, सी तीसरा ऑप्शन है बोलकर और लिखकर, दोनों तरीकों से। डी हमारा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। अगर आपको इसका आंसर मालूम है तो इसका आंसर जरूर जरूर हमें बताएं। ए बी सी डी चार आपके पास ऑप्शन है, इसमें से कौन सा आंसर सही है तो हम आपको सही आंसर बता देते हैं। हमारा सही आंसर है बी, भाषा के लिखित रूप में बात हम लिखकर बताते हैं। किस प्रकार बताते हैं? लिखकर। भाषा के सही रूप में बात लिखकर बताई जाती है। भाषा के लिखित रूप में बात बताना लिखकर बात बताई जाती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रभाषा कौन सी है? हमारा पहला ऑप्शन है उर्दू, दूसरा ऑप्शन है हिंदी, तीसरा ऑप्शन है अंग्रेजी और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो ऐसा तो नहीं है कि भारत की लैंग्वेज कोई सी है ही नहीं, इनमें से एक ऑप्शन तो हमारा यही गलत हो जाता है कि हाँ इनमें से कोई नहीं, इनमें से एक तो आंसर जरूर है। और तीन ऑप्शन हमारे पास अब रह गए हैं ए, बी और सी। तो सबको ही पता है कि भारत की मदर लैंग्वेज कौन सी है, भारत की राष्ट्रभाषा कौन सी है। तो भारत की राष्ट्रभाषा है हिंदी। भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी है, हमारी मातृभाषा भी हिंदी ही है। व्याकरण भाषा के बताता है, मतलब व्याकरण भाषा के किस चीज को हमारे सामने उजागर करता है, किस चीज को हमारे सामने बताता है, भाषा की किस चीज को। इसका ऑप्शन है ए नियम को, बी काम को, सी ए और बी दोनों को, डी इनमें से कोई नहीं। व्याकरण भाषा के किस चीज को हमारे सामने बताता है? इसका आंसर है व्याकरण भाषा के नियमों को हमारे सामने उजागर करता है, व्याकरण भाषा के नियमों को हमें बताता है। अगला हमारा क्वेश्चन है, पुष्प कौन सा शब्द है? शब्द पर गौर कीजिए, पुष्प कौन सा शब्द है? हमारे यहाँ पर चार प्रकार के शब्द होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी। तो इनमें से कौन सा प्रकार का शब्द है पुष्प? तो इसका सही आंसर है ए, तत्सम प्रकार का शब्द होता है पुष्प।
अगला हमारा क्वेश्चन है उ और उ के उच्चारण स्थान है। उ और उ के उच्चारण स्थान कौन कौन से हैं, क्या है मतलब? तो ऑप्शन है ए दंत, बी कंठ, सी ओष्ठ और डी होठों से। उ और उ का उच्चारण कहाँ से निकलता है? आप खुद बोल के देखिए, उ उ कहाँ से ये शब्द हमारे शरीर के किस अंग से ये शब्द निकल रहे हैं, हमारे मुंह के किस स्थान से ये शब्द निकल रहे हैं। इसमें हमारे पास ए बी सी डी चार ऑप्शन है। आप इसका सही आंसर बताइए, इसका सही आंसर क्या है? हम आपको इसका सही आंसर बता देते हैं। इसका सही आंसर है डी, होठों से उ और उ का उच्चारण होता है। अगला हमारा क्वेश्चन है ए आई ओ औ कौन सा स्वर है, इनमें कौन सा स्वर है? पहला ऑप्शन है ह्रस्व स्वर, दूसरा ऑप्शन है दीर्घ स्वर, तीसरा ऑप्शन है संयुक्त स्वर और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। ए आई ओ औ में कौन सा स्वर है? तो इसका हमारा आंसर है सी, ए आई ओ औ में संयुक्त स्वर है। संयुक्त स्वर इसका आंसर सही है। अगला हमारा क्वेश्चन है मात्राएं कितने प्रकार की होती है? मात्राएं, पहला हमारा ऑप्शन है दो प्रकार की, दूसरा हमारा ऑप्शन है तीन प्रकार की, तीसरा हमारा ऑप्शन है पांच प्रकार की और चौथा हमारा ऑप्शन है सात प्रकार की। मात्राएं कितने प्रकार की होती है? इसका सही आंसर है मात्राएं होती है तीन प्रकार की मात्राएं हिंदी भाषा में होती है। हिंदी व्याकरण में मात्राओं के तीन प्रकार माने गए हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है ए बाईस, बी दस, सी तैतीस और डी तीस। हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी होती है? तो हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या होती है तैतीस व्यंजन वर्ण माने गए हैं हिंदी में। अगला हमारा क्वेश्चन है क वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन है ए मूर्धा, बी दंत, सी ओष्ठ, डी कंठ। आप खुद ही बोल के देखिए क कहाँ से निकल रहा है, हमारे मुंह के किस स्थान से क का उच्चारण स्थान हो रहा है, किस स्थान से उसका उच्चारण हो रहा है। इसका सही आंसर हम आपको बता देते हैं। क वर्ण का उच्चारण स्थान है कंठ। बोले ये क हमारे कंठ से ही ये शब्द निकल रहा है क। अगला हमारा क्वेश्चन है प वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? प, आप खुद बोल के देखिए प कहाँ से निकल रहा है। ऑप्शन है हमारे दंत, कंठ, ओष्ठ, मूर्धा। इसका सही आंसर अगर आपको मालूम है तो जरूर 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 हमें बताएं। इसका सही आंसर है ओष्ठ। प वर्ग का उच्चारण स्थान ओष्ठ है। प का हम उच्चारण करते हैं तो ओष्ठ से इसकी ध्वनि निकलती है प की। अगला हमारा क्वेश्चन है ट वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है?
ऑप्शन है दंत, बी कंठ, सी ओष्ठ, डी मूर्धा। द वर्ग ट वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? तो ट वर्ग का उच्चारण स्थान है मूर्धा। आप खुद बोल के देखिए कहाँ से निकल रहा है ट वर्ग, हमारे मुंह के किस अंग से ये ट वर्ग निकल रहा है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है च वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? तो ऑप्शन है ए तालु, बी ओष्ठ, सी कंठ, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर अगर आपको पता है तो जरूर जरूर हमें बताएं। तो इसका सही आंसर है च वर्ग का उच्चारण स्थान है तालु। अगला क्वेश्चन हमारा है प फ ब भ म का उच्चारण स्थान क्या है? प फ ब भ म इनका उच्चारण स्थान क्या है? ऑप्शन है तालु, ओष्ठ, कंठ, दंत। इसका ऑप्शन तालु, ओष्ठ, कंठ, दंत। इसका सही आंसर है ओष्ठ। ये सारे शब्द ओष्ठ से निकलते हैं, प प भ भ म। अगला हमारा ऑप्शन है अंतस्थ व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? इसका हमारे ऑप्शन है ए सात, बी आठ, सी चार और डी पांच। अंतस्थ व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? तो अंतस्थ व्यंजन चार प्रकार के होते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? ऑप्शन एक है कुलीन, बी नमक, सी कृपा और डी जाति। इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? क्वेश्चन पे ध्यान देना फ्रेंड्स, संज्ञा से बना हुआ विशेषण। इसका आंसर है ए कुलीन शब्द जो है वो संज्ञा से बना हुआ विशेषण है। अगला हमारा क्वेश्चन है इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? ऑप्शन है हमारे ए जापान, बी गुणी, सी दान, डी जाति। संज्ञा से बना हुआ विशेषण है गुणी। इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है? हमारा इसके ऑप्शन है ए नमकीन, बी दयालु, सी धनवान, डी फुर्ती। संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है, इसमें हमारा आंसर आ जाएगा फुर्ती, क्योंकि नमकीन भी संज्ञा से बना हुआ विशेषण है, दयालु भी है और धनवान भी है, तो बचा हमारे पास फुर्ती, तो फुर्ती हमारा आंसर सही है। इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है? ऑप्शन है हमारे पास है अपमानित, बी नियमित, सी वार्षिक, डी अपमान। कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है? तो इसका राइट आंसर है अपमान, क्योंकि अपमानित भी संज्ञा से बना हुआ शब्द है और ये भी है और ये भी है, तो अपमान हमारा सही आंसर है। अगला हमारा क्वेश्चन है इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? इच्छुक, प्यास, पशु, संतोष। तो इसका सही आंसर है इच्छुक, ये संज्ञा से बना हुआ विशेषण है। निम्न में से कौन सा शब्द सर्वनाम से बना हुआ विशेषण है? पहले संज्ञा संज्ञा चल रहा था, अब आता है सर्वनाम।
तो ऑप्शन है मैं, वह, कोई, तेरा। तो इसका आंसर है डी तेरा। हमारा क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द क्रिया से बना हुआ विशेषण है? ऑप्शन है हमारे पास ए चालू, बी कमाऊ, सी समझना, डी पठित। इनमें से कौन सा शब्द क्रिया से बना हुआ विशेषण है? सर्वनाम हो गया, संज्ञा हो गया, अब हमारे पास आ जाती है क्रिया। क्रिया से बना हुआ विशेषण कौन सा है? ऑप्शन है चालू, कमाऊ, समझना, पठित। तो इसका सही आंसर है समझना, ये क्रिया से बना हुआ विशेषण है। अगला हमारा क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द क्रिया से बना हुआ विशेषण है? इसमें ऑप्शन है हमारे वहां, बी यहाँ, सी कल, डी आज का। इसका सही आंसर है डी आज का, ये क्रिया से बना हुआ विशेषण है। अगला क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग से बना हुआ स्त्रीलिंग है? कौन सा शब्द पुल्लिंग से बना हुआ स्त्रीलिंग है? तो काली, बड़ा, ऐसा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है काली, जो पुल्लिंग से बना हुआ स्त्रीलिंग है। अगला हमारा क्वेश्चन है, कौन सा शब्द संस्कृत से तद्भव बनाया गया? संस्कृत से तद्भव बनाया गया, शब्द पे गौर कीजिएगा, तद्भव बनाया गया। ऑप्शन है बच्चा, सी वच, बी वच, सी ए और बी दोनों। और इसका करेक्ट आंसर जो है वो है बच्चा, ये संस्कृत से बनाया गया तद्भव शब्द है। अगला हमारा क्वेश्चन है, कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? ऑप्शन है लाल फूल, बी पांच लड़के, सी दस साथी या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है लाल फूल, क्योंकि वो गुण बता रहा है ना फूल का, फूल के गुण बताया जा रहा है, तो इसलिए इसमें गुणवाचक विशेषण होगा और लाल फूल हमारा सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, संख्यावाचक विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन है दो प्रकार के, ऑप्शन बी तीन प्रकार के, ऑप्शन सी पांच प्रकार के, ऑप्शन डी आठ प्रकार के। संख्यावाचक विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? तो संख्यावाचक विशेषण आठ प्रकार के होते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, कौन सा शब्द परिणाम बोधक विशेषण है? तो ऑप्शन है हमारे शेर भर दूध, चार गज, सब धन या डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा इसका सही आंसर है ए शेर भर दूध, जो परिणाम बोधक विशेषण में इसमें परिणाम बताया जा रहा है शेर भर दूध। अगला हमारा क्वेश्चन है, प्रयोग की दृष्टि से विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन है दस, चार, दो या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है दो। प्रयोग की दृष्टि से विशेषण दो प्रकार के होते हैं।
अगला हमारा क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विधेय विशेषण है? तो ऑप्शन है मेरा लड़का आलसी है, डी सतीश सुंदर लड़का है, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से इसका सही आंसर है मेरा लड़का आलसी है, A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द मूलावस्था है, मूल अवस्था में है? तो वो है प्रियतर, लघुतम, सुंदर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है सुंदर, जो कि मूल अवस्था में है। Thank you friends, thank for watching. आज हमारे इस वीडियो में इतना ही, बाकी जानकारी के लिए जुड़े रहिए DSGuruji के साथ।